नमस्कार, स्वागत है आप सभी का। UPSSSC ANM भर्ती 2022 को लेकर के बात करेंगे। यहाँ पर पिछले दो दिनों से कोई भी आपके लिए सूचना या फिर अपडेट्स ऐसी थी नहीं, लेकिन जो भी documents को लेकर के आवश्यक बातें होती थी और जहाँ तक संभव हो पा रहा था वहाँ तक मैं आप सभी के कमेंट के रिप्लाई भी कर रहा था। फिर भी सभी के कमेंट्स, आप सभी के कमेंट्स की रिप्लाई कर पाना कभी-कभी संभव नहीं हो पाता है। तो यहाँ पर जितने भी आपके कमेंट्स हैं, बहुत ज़्यादा आपका समय नहीं लूँगा, लेकिन जितना भी समय है वीडियो का, आप वीडियो को बिना स्किप किए पूरा ज़रूर देखिएगा। हो सकता है कि आपके कोई काम का कोई पॉइंट्स हो जो कि आप वीडियो अगर स्किप करते हैं तो छूट जाता है, फिर आप कमेंट करते हैं, फिर परेशान होते हैं। तो एक बार आप फिर से देख लीजिए जो भी चीज़ें हैं, जितने भी आपके मन में सवाल हैं और जो भी आपने कमेंट कर रखे हैं, उन सभी सवालों को यहाँ पर साथ लेके बात करेंगे। देखिए, अगले सप्ताह में आपका रिजल्ट प्रस्तावित है और अगले सप्ताह में आपका रिजल्ट आने के चांस हंड्रेड परसेंट है और उसके बाद फिर आपकी जो DV की प्रक्रिया है वो शुरू हो जाएगी। जितना समय उसके बाद आपको मिले, दस दिन पंद्रह दिन, जितना समय मिले, तो कुल मिलाकर के आपके पास बहुत ज़्यादा समय नहीं है। और अभी जो आ, कुछ लोग पूछ रहे थे कि हमने फॉर्म भरने की लास्ट डेट से पहले का ये documents नहीं बनवाया है, जैसे हमें जाति, हमें आरक्षण चाहिए ओबीसी SC किसी भी कैटेगरी को लेकर के, या फिर हमें EWS का लाभ चाहिए। अगर हमने फॉर्म भरने की लास्ट डेट से पहले का नहीं बनवाया है या हमारे पास कोई पुराना नहीं है, वैलिड भी होना चाहिए और फॉर्म भरने की जो लास्ट डेट है पाँच एक दो हज़ार बाईस, इसके पहले का भी होना चाहिए। अगर इसके पहले का नहीं है तो फिर कहीं ना कहीं हम अगर अभी बनवाते हैं तो उसके आधार पर हमें वो लाभ फ़ायदा नहीं मिलेगा। दूसरी बात देखिए, मान लीजिए आज हो गया आपका चौबीस मई दो हज़ार बाईस और आपने EWS डॉक्यूमेंट बनवाया है। एक मैं एग्जांपल दे रहा हूँ, आपको चीज़ें समझ में आ जाएंगी। तो मान लीजिए आपने EWS का डॉक्यूमेंट बनवाया है मार्च 2021 का, ठीक है। तो आपको क्या लगेगा कि ये मार्च 2022 तक वैलिड है और अभी तो मई 2022 हो गया, और मान लेते हैं हमारा DV जून में हुआ, तो फिर हम जून में अपना वो EWS का प्रमाण पत्र लेकर के जाएंगे, हमारा तो वो वैलिड रहेगा नहीं क्योंकि उसकी डेट एक्सपायर हो चुकी है, उसकी वैलिडिटी समाप्त हो चुकी है। तो यहीं पर जो है आप गलती करते हैं, ऐसा बिल्कुल भी नहीं होता है। आप उसको आज की डेट से नहीं देखेंगे, आप उसको देखेंगे पाँच एक दो हज़ार बाईस से कि पाँच एक दो हज़ार बाईस तक आपका जो प्रमाण पत्र है उसकी वैधता है कि नहीं है। DV मान लेते हैं सपोज that आपकी भर्ती दो साल बाद हुई, मैं एक एग्जांपल दे रहा हूँ कि कोई मान लीजिए भर्ती है 2016 की, उसकी DV की प्रक्रिया 2022 में हो रही है, तो जो documents आपने 2016 में 2015 में बनवाया होगा वही documents आपका चलेगा 2016 के लिए। ऐसा आप न सोचें कि 2016 का documents जो बनवा रखा था तो 22 में कैसे चलेगा वो documents. आप उसको आज की डेट से मत कंपेयर करिए। हाँ, कोई नई भर्ती है 2022 की, वहाँ पर आपको अप्लाई करना होगा तो फिर आपको उसके लिए एक नया बनवाना पड़ेगा। तो I hope आपको ये चीज़ें समझ में आ गई होंगी, कोई भी यहाँ पर कन्फ्यूजन नहीं होना चाहिए।
अगली बात देखिए, जो जाति, केवल देखिए जाति प्रमाण पत्र में है समस्या, निवास आप कहीं का भी बनवा लीजिए, उत्तर प्रदेश का होना चाहिए निवास प्रमाण पत्र, लेकिन जाति प्रमाण पत्र में हमने क्या आपसे बताया था कि पिता पक्ष का निर्गत होना चाहिए। आपके ससुराल पक्ष का, पति पक्ष का हो ठीक है, लेकिन उसमें पिता पक्ष से निर्गत रहना चाहिए। पिता पक्ष से निर्गत का मतलब हो गया कि भले ही वो आपके ससुराल पक्ष के तहसील से बना हो, लेकिन उसकी जो रिपोर्ट है पिता पक्ष से लगनी चाहिए। उसमें यह स्पष्ट होना चाहिए कि आपके पिता की जाति ओबीसी में है, इसलिए आपको ओबीसी का आरक्षण चाहिए इस भर्ती में। अगर आपको ये बात क्लियर हो गई हो तो बिल्कुल यही बात है, इसके अलावा इसमें कोई कन्फ्यूजन आपके मन में होना ही नहीं चाहिए। और नोटिफिकेशन में अब बिल्कुल क्लियर स्पष्ट लिखा है कि आप जिनके पुत्री हैं वो माता पिता आपके उत्तर प्रदेश के मूल निवासी रहेंगे, तभी आपको आरक्षण का लाभ मिलेगा। पहले पहला पॉइंट। दूसरा पॉइंट, उन्हीं के द्वारा यानी पिता पक्ष का ही निर्गत प्रमाण पत्र आपका मान्य होगा, पिता पक्ष का ही। अब अगर आप पति वाला लेके जाएं, मैं बोल दूं हाँ चल जाएगा आपका, आपकी जाति चाहे बदली हो चाहे न बदली हो। ये तो हमने आपको एक सलूशन बताया था कि मान लीजिए आपने फॉर्म भरने की लास्ट डेट से पहले आपने पति वाला लगा दिया है, अभी आप पिता वाला बनवा लीजिए, और आपकी इच्छा हो तो आप एक नोटरी लिखवा लीजिएगा, शपथ पत्र कि हमारी जाति नहीं बदली है लेकिन हम पिता वाला नहीं बनवा पाए थे, पति वाला बनवा करके दे दिए हैं। तो हमने आपको एक सलूशन बताया था। अब आयोग उसको मानता है कि नहीं मानता ये आयोग के ऊपर निर्भर करेगा, कोई गारंटी नहीं उस चीज़ की है, क्योंकि नोटिफिकेशन बिना पढ़े अगर आप फॉर्म भर देते हैं तो कहीं ना कहीं गलती हमारी होती है, हमने नोटिफिकेशन पूरा क्यों नहीं देखा। और जब भी आप फॉर्म भरने जाते हैं उसमें देखिए पहला ही इंस्ट्रक्शन लिखा रहता है कि उसमें पूछा जाता है कि आपने विज्ञापन नोटिफिकेशन अच्छे से पढ़ लिया है, आपने अपनी एलिजिबिलिटी चेक कर ली है, आप पूरी तरह से आश्वस्त हैं कि आप इस भर्ती के लिए एलिजिबल हैं पूर्णतया। उसके लिए फिर आगे रहता है कि फिर उस पर टिक करना रहता है आपको, I agree, उसके बाद फिर या फिर I accept, उसके बाद फिर आप जो है रजिस्ट्रेशन के लिए अप्लाई करते हैं, फिर आपका पूरा फाइनल सबमिशन होता है, पेमेंट करते हैं। तो ये जब पूरी प्रक्रिया से आप गुजरते हैं फिर कल को आप कम ब्लेम नहीं कर सकते हैं आयोग को कि उन्होंने आपकी बात नहीं मानी, ठीक है। तो उसमें क्या होता है कि एक सपोर्टिंग डॉक्यूमेंट होता है, जैसे हमने उस समय हमारे पास जो भी documents थे बहुत पुराना है, पाँच एक दो हज़ार बाईस से कुछ ज़्यादा ही पुराना है, और उसकी जो वैलिडिटी है पाँच एक दो हज़ार बाईस तक समाप्त हो जा रही है। दो हज़ार सोलह का डॉक्यूमेंट है, दो हज़ार पंद्रह का निवास जाती है, हमने उस समय बनवाया नहीं, हम अब अब नया बनवा लें इस समय एक, और इसको भी लगाएंगे, पुराना वाला भी लगाएंगे, दोनों हम लेके जाएँ डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन में। वहाँ पे आपको जो फोटोकॉपी भी आपको वहाँ पर जमा होता है, पहले आपका डॉक्यूमेंट चेक करते हैं एक बार ओरिजिनल से, फिर आपकी जो फोटोकॉपी वाले फोटोकॉपी सेट रहती है पूरा उसको भी जमा करवाते हैं। उसके बाद फिर ये आयोग के ऊपर निर्भर करता है कि वो क्या डिसीजन लेते हैं। उनकी जो कमेटी रहती है वो डिसाइड करती है कि इनका अभ्यर्थन रखना है या फिर निरस्त करना है। अगर वो वेरीफाई कर लेते हैं, आश्वस्त हो जाते हैं, फिर कोई दिक्कत नहीं है। और कोई भी छोटी मोटी गलती हो आप उसके लिए एक नोटरी बनवा करके दे दीजिएगा अपने स्तर से, उसमें कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन अगर दिक्कत हो गई तो फिर आप पछताएंगे बाद में, फिर वो आयोग लिया न लिया फिर वो, ठीक है। बाकी मौका मिलता है, लेकिन आप पहले से तैयारी करके पूरा रखें। ऐसा नहीं कि कल DV हमारा होने वाला है और आज जो है हम परेशान हैं कि हम हमारे पास ये documents नहीं, वो documents नहीं। हमारे पास अभी जितना भी समय है, रिजल्ट भी हमारा भी फाइनल आया नहीं है, मतलब DV से पहले वाला, और डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन से पहले आपका एक रिजल्ट आएगा। और मैं पूरी तरह से तो नहीं कंफर्म कह सकता हूँ, लेकिन अभी तक UPSSSC आयोग से जितनी भी भर्तियाँ हुई हैं, जिनका भी DV चल रहा है, चाहे जूनियर असिस्टेंट हो, चाहे लोअर हो, चाहे लोअर 2016 का हो, चाहे 2019 का रहा हो, चाहे युवा कल्याण अधिकारी का रहा हो, व्यायाम प्रशिक्षक का रहा हो, सभी में दो गुना, तीन गुना, कहीं पर दस गुना, कहीं पर ढाई गुना इतने कैंडिडेट से बुलाए गए हैं। तो आपकी भर्ती में भी इतने ही बुलाए जाने चाहिए, लेकिन यहाँ पर कैंडिडेट्स कम है तो सबको मौका मिल सकता है DV का, चाहे आपके मार्क्स दस नंबर ही क्यों ना हो। अब आप कहेंगे दस नंबर वाले को मौका कैसे मिल सकता है, तो एक नंबर जिनका पीईटी में था उनको मौका मिला मेंस एग्जाम देने के लिए, तो दस नंबर अगर आपका यहाँ पर है तो आपको मौका क्यों नहीं मिल सकता है DV के लिए? आप स्वयं से विचार करें क्यों मौका नहीं मिल सकता है। रिजल्ट DV होने के बाद फिर आपका जो है फाइनल जो Merit बनेगी, DV में जितने लोग रहेंगे वहाँ से क्लियर करने के बाद उनसे जो है कैटेगरी वाइज Merit बनेगी। वो जो फाइनल Merit होगी वो आपका सिलेक्शन सुनिश्चित करेगा कि आपका हुआ है कि नहीं आया हुआ है। DV में बहुत लोग छट भी सकते हैं जिनके documents अधूरे रहे, पूरा नहीं हुआ, या फिर जो documents चाहिए वो डॉक्यूमेंट प्रस्तुत नहीं कर पाया, या फिर बाद में documents बनवाया, ठीक है। और OMR वाली गलतियाँ भी बहुत लोगों से हुई है, जिनकी ज़्यादा गलती हुई है हो सकता है उनका रिजल्ट जारी ना भी हो, तो बहुत सारे परिणाम यहाँ पर रुक भी सकते हैं, बहुत सारे लोग DV में भी बाहर हो सकते हैं। इसलिए बहुत हाई कट ऑफ, बहुत हाई Merit नहीं जाएगी। Final Cut Off बहुत ज़्यादा जाएगा तो जनरल और ओबीसी का 40 से लेकर के 50 के बीच में, मैं बिल्कुल मैक्सिमम बता रहा हूँ कि 40 से तक हो जाना चाहिए। बहुत ज़्यादा अगर गया तो, अनएक्सपेक्टेड गया तो 50 तक। SC में 35 से लेकर के अगर बहुत ज़्यादा गया तो 40 तक। EWS कैटेगरी में मुझे लग रहा है कि सबका हो जाना चाहिए। बहुत अगर दिक्कत हुई तो अब तब यहाँ पे आप मान के चलें कि तैंतीस चौंतीस तक हो जाए जाएगा, इससे ज़्यादा नहीं। फ्रीडम फाइटर है, एक्स सर्विसमैन है, ST है, यहाँ पर हो सकता है सीटें खाली न रह जाएँ, यहाँ पर सबका हो जाना है। पीएच में कोई सीट नहीं है, इसलिए पीएच की जो Merit होगी वो जनरल के बराबर होगी, इनका जो सिलेक्शन होगा वो जनरल की सीटों पर होगा। इसके बाद एक सेशन मैं रात को और रखूँगा, उसमें आप सभी के जितने भी कमेंट्स हैं, जितने भी सवाल हैं, उनको सिर्फ उन पे बात करूँगा।
इसके बाद जब भी आठ बजे, सात, साढ़े सात बजे, आठ बजे तक मैं एक सेशन और रखूँगा आप सभी के लिए। थोड़ा सा वो सेशन लंबा भी होगा, पंद्रह बीस मिनट का, लेकिन वो वीडियो भी आप पूरा ज़रूर देखिए। कोई भी आपके लिए मैं वीडियो बनाता हूँ वो वीडियो आप पूरा ज़रूर देखा करिए। तो आज ही आप सभी के लिए जितने भी आप सभी के कमेंट हो चुके हैं दो तीन दिन के, सभी कमेंट मैं आपके देखूंगा और हो सकता है कि उसमें आ, मेरे एक समाधान बताने से हो सकता है कि आपका काम बन जाए। तो वीडियो सभी देखिएगा, सभी के लिए वहाँ पर काम की चीज़ हो सकती है और अगर कोई अपडेट्स होगी तो वो भी आपको बता दिया जाएगा। वीडियो को आप लोग प्लीज़ लाइक कर दिया करें, शेयर कर दिया करें आप सभी, और अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब ना किया हो तो सब्सक्राइब भी आप ज़रूर कर लेना। धन्यवाद।